कितनी भी काली से काली गर्दन क्या ना हो, दस मिनट में ये घरेलू नुस्खा इसको साफ़ कर देगा।
हेलो my YouTube family, तो भाई कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। तो मैं भी अच्छी हूँ, स्वस्थ हूँ और मस्त हूँ। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसा नुस्खा शेयर करने जा रही हूँ जो सबके लिए फ़ायदेमंद है। जेंट्स हो, लड़का हो, लड़की हो या लेडीज़ हो, मतलब कोई भी हो, सबके लिए फ़ायदेमंद होने जा रहा है। गर्मियाँ लगी हैं, क्या होता है कि जैसे लेडीज़ अपने फेस पे मेकअप करती हैं और जो हमारी ये गर्दन होती है ना, ये बिल्कुल काली हो जाती है। या फिर जैसे मैंने ये कुछ पहना हुआ होता है ना, किसी ने भी जैसे कुछ पहना हुआ है तो उसके निशान पड़ जाते हैं, टैनिंग इतनी ज़्यादा हो जाती है, पूरी गर्दन काली लगती है। या फिर हमारे यहाँ पे ये बिल्कुल काला जो है वो हो जाता है। या फिर क्या होता है, हमारे पैर बहुत ज़्यादा काले हो जाते हैं, घुटने हमारे काले हो जाते हैं। तो इस तरह से क्या होता है कि बहुत भद्दा सा लगता है। तो उसको साफ़ कैसे करें, क्योंकि फेस तो हमारा चमक जाता है लेकिन गर्दन हमारी काली बहुत ज़्यादा गंदी लगती है। तो इसको कोई भी अपना सकता है। तो चलिए मैं बताती हूँ कि कैसे हम इसको साफ़ कर सकते हैं और फेस की तरह जो हमारी गर्दन है वो भी मैच करे और बिल्कुल क्लीन क्लियर दिखे। ठीक है जी। तो सबसे पहले अगर आपको मेरी वीडियो ये पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना और जो नए हैं वो सब्सक्राइब भी कर देना और हो सके तो शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ फेसबुक व्हाट्सएप पे। तो चलिए मैं बताती हूँ कि नुस्खा क्या है और कैसे हम अपनी गर्दन को कितनी काली से काली हो उसको साफ़ कर सकते हैं। मैं गारंटी लेती हूँ कि एक बार में ही आप इसको करेंगे ना तो ये बिल्कुल आपकी गर्दन जो है वो साफ़ हो जाएगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे गर्दन देखिए आप, बिल्कुल टैनिंग सी हो जाती है। कई बार क्या होता है कि गले जो हैं या फिर आजकल गर्मियाँ हैं तो टी शर्ट वगैरह हो या जेंट्स लेडीज़ कोई भी हो तो गले उनके थोड़े डीप रहते हैं, तो टैनिंग पूरी गर्दन पे आती है और पूरा काला काला सा हो जाता है, भद्दी सी लगती है। तो यहाँ पे मैंने क्या लिया है, बेकिंग पाउडर। जी हाँ, बेकिंग पाउडर जो हम इसको अपने खाने में यूज़ करते हैं तो ये बिल्कुल भी इसका कोई भी गलत परिणाम नहीं होता है। जब हम इसको खाने में यूज़ कर लेते हैं ना तो इसको हम लगाने के भी हमारे इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे में फ़ायदे मिलते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक नींबू लिया है और नींबू को मैंने काट लिया है। नींबू के बीज जो हैं वो निकाल देने हैं। फिर क्या करना है कि चलिए, क्या होता है कि गर्दन के साथ साथ देखो ये जो बाजू होती है ना, इसका जो नीचे से यहाँ से भी ये जहाँ से ये बाजू हमारी फोल्ड होती है ना, वहाँ पे बहुत ज़्यादा काली हो सक हो जाती है। तो आप वहाँ पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं। जहाँ भी आपको लगता है कि आपकी बॉडी का कोई भी पार्ट आपको इतना ज़्यादा काला हो गया है तो उसको आप इससे साफ़ कर सकते हैं। ये बहुत ही घरेलू नुस्खा एक हंड्रेड परसेंट जो है वो रिज़ल्ट देने वाला है। आप इसको एक बार यूज़ करना। तो यहाँ पे नींबू को काट के उसके बीज निकाल दिए हैं और ऊपर से डाल दिया है मैंने बेकिंग सोडा। अब इसको जो है वो गोल गोल ऐसे घुमाना है। तो आप देख सकते हैं कि कैसा इसका झाग निकल रहा है। तो ऐसे ऐसे इसको जो है वो कम से कम दस से बारह मिनट जो है वो इसको अपने गर्दन पे जहाँ भी आपको लगता है कि जो भी आपका जो कालापन है जिस पार्ट पे आप उसको रिमूव कर सकते हैं, मतलब कालेपन को आप रिमूव कर सकते हैं। और इस तरह से इसको दस से बारह मिनट जो है वो अपने पार्ट के ऊपर जहाँ गर्दन है या घुटना है या पैर है आप उसको ऊपर मलें इसको और फिर देखना इसका रिज़ल्ट कि किस तरह से आता है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और ले लिया, जैसे ही आपको लगता है कि ये पूरा जो है वो मिक्स हो गया है और ये ख़त्म हो गया है मलते मलते, तो यहाँ पे थोड़ा सा और लेना है। तो इसी प्रोसेस को आपने 10 से 12 मिनट तक करना है। तो ये देखिए आप, और फिर देखना इसका रिज़ल्ट आपको कैसा मिलेगा। आप मेरे कहने से एक बार आप यूज़ करके देखना, कितनी भी काली स्किन हो, जहाँ पे कितना भी कालापन आ गया हो घुटनों में, पैरों में या एड़ियों, एड़ी के पास भी जैसे काले से जो धब्बे हैं वो पड़ जाते हैं बैठ बैठ के, तो बहुत ज़्यादा काली स्किन हो जाती है। तो वही कि कितनी भी ज़्यादा काली हो वो एकदम से साफ़ हो जाएगी। आप इस प्रोसेस को एक बार तो ज़रूर करना, मेरे कहने से एक बार यूज़ करना इसको, फिर देखना आप उसी टाइम आपको रिज़ल्ट मिलेगा। मतलब 10 से 12 मिनट आपको मसाज करनी है नींबू और बेकिंग सोडे से, तो 10 से 12 मिनट के बाद आप जब रिज़ल्ट देखेंगे तो रिज़ल्ट आपके सामने होगा। मतलब आपकी गर्दन जो है वो बिल्कुल आपकी क्लियर हो चुकी होगी और जैसी आपकी फेस की स्किन है वैसी ही आपकी गर्दन की स्किन हो जाएगी पूरी मैच। तो यही होता है कि जब भी आपको लगेगा कि यहाँ पे काला कुछ ज़्यादा हो, जैसे कई बार हो जाता है हम गले में कुछ पहन लेते हैं ना तो उसके निशान पड़ जाते हैं, तो इस तरह से आप इसको जो है वो रिमूव कर सकते हैं। और एक बात कि जब आपका ये साफ़ हो जाए उसके बाद आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप इसको साफ़ पानी से जब साफ़ करेंगे ना, तो ये देखिए पहले गर्दन को देखो, बिल्कुल ये क्लीन हो गई है, बिल्कुल साफ़ हो चुकी है ये गर्दन। तो उसके बाद क्या करना है, जब ये साफ़ कर देंगे ना पानी से, उसके बाद इसके ऊपर मलाई आप हल्के हल्के हाथों से मसाज करना 1 से 2 मिनट के लिए। तो ठीक है जी, ये थी मेरी छोटी सी वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट वीडियो में।